दोस्तों आप देख रहे हैं विज्ञान का पेपर नौवीं कक्षा का, और ये जो पेपर है बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, आपके ज़िले में भी ऐसा ऐसा जो पेपर पूछा जा सकता है। और देखिए यहाँ पे उत्तर बता दूंगा मैं सारे क्वेश्चंस के। किसी ठोस से सीधी गैस अवस्था प्राप्त करने वाले पदार्थों का गुण जो है उसको हम क्या बोलते हैं, ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, वह धातु जो कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में पाई जाती है उसको हम पारा के नाम से जानते हैं, जिसको मरकरी कहते हैं। यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी में दोनों में ही ये पेपर है, ये ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है, कोबाल्ट का प्रतीक है। कोबाल्ट को जो है सीओ के प्रतीक से जो है चिन्हित किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे symbol of cobalt is. Next जो है, कैंसर के उपचार में उपयोग में आने वाला समस्थानिक कौन सा है, तो कोबाल्ट सिक्सटी है। ध्यान रखना है आपको, कोबाल्ट सिक्सटी होता है। कभी कभी कोबाल्ट लिखा होगा तो आपको घबराना नहीं है, कोबाल्ट हो जाएगा इसका आंसर। कोशिका का पावर हाउस जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, रुधिर एक प्रकार का उत्तक है, तो रुधिर हमेशा जो है संयोजी उत्तक के नाम से जाना जाता है, जिसको कनेक्टर या कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं, ठीक है। अंडे देने वाले स्तनधारी जंतु जो है वो कौन सी है, तो यहाँ पर जो आपको ऑप्शन है इसमें इंडियन इकिडना जो है ये होती है। इकिडना जो है ये स्तनधारी जंतु है जो अंडे देने वाली है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है, वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, तो वेग के वेग में जो परिवर्तन होता है उस दर को जो है हम त्वरण कहते हैं, जिसको एक्सेलरेशन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, निम्न में से बल का मात्रक नहीं है, नहीं पूछा गया, ध्यान रखना है। तो जो है आपका जूल जो है ये बल का मात्रक नहीं है, बाकी यहाँ पाउंड और डाइन और न्यूटन ये सारे बल के मात्रक है। जूल जो है ये ऊर्जा का मात्रक होता है, थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है आप लोगों के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following sorry पृथ्वी सतह पर किसी व्यक्ति का भार जो है साठ न्यूटन है, तो चंद्रमा की सतह पर उस व्यक्ति का भार कितना हो जाएगा, तो चंद्रमा पे जब भी कोई चीज़ जाती है तो पृथ्वी की सतह से वो एक बटे छः हो जाती है, ठीक है ना। तो जो भी आपका भार है इसका एक बटे छः इससे गुणा कर दीजिए, तो साठ गुणा में एक बटे छः करेंगे तो काट दीजिए, ये आपका दस न्यूटन आ गया, तो इसका आंसर सही हो जाएगा दस न्यूटन, ठीक है। अगला जो प्रश्न है इसे पूछा गया है, गतिज ऊर्जा का सूत्र खाली स्थान होता है, तो एक बटे दो एम we square जो है इसका सूत्र होता है, एक बटे दो एम we square, ठीक है। ध्वनि की चाल खाली स्थान में अधिकतम होती है, तो ठोस में, सॉलिड्स में सबसे ज़्यादा जो है इसकी चाल होती है। ये एमसीक्यू भी बन सकते हैं, कई जगह पे ये एमसीक्यू पूछे जा रहे हैं, ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि खाली स्थान रट के जाओ, रटना नहीं है, समझना है। और टीकाकरण द्वारा खाली स्थान रोगों का निवारण किया जा सकता है, तो जो भी संक्रामक रोग होते हैं, ठीक है ना, जो भी संक्रामक रोग होते हैं उनका निवारण किया जाता है। वायुमंडल में नाइट्रोजन खाली स्थान प्रतिशत है, तो वो अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन है वायुमंडल में। फसल में अनौश अनावश्यक पौधों का खाली स्थान को जो है खाली स्थान कहते हैं, तो उसको हम खरपतवार कहते हैं, जिसको इंग्लिश में वीड्स बोला जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है, रसोई घर में खाना पकाने में प्रयुक्त गैस का नाम जो है क्या होता है, आप जानते हैं एलपीजी हम यूज़ करते हैं, एलपीजी सिलेंडर लिया खत्म हो गया गैस।
दूध से क्रीम पृथक करने की विधि को खालिस्तान विधि कहते हैं, तो उसको अपकेंद्रीकरण कहते हैं, जिसको इंग्लिश में हम सेंट्रीफ्यूगेशन बोलते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आवागार्दो संख्या का मान जो है कितना होता है, तो इसको एन ए से डिनोट किया जाता है, इसका साइन है ये, और ये six point zero two three two D into ten to the power twenty three होती है, ये ध्यान रखना है आपको, ये इसकी संख्या का मान होता है, ये हमेशा याद रखना है आपको, बहुत बार पूछा जाता है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, खालिस्तान आ गया तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा जे जे थॉम्सन ने की थी। अगला जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है, कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक दोनों को मिलाकर जो खाली स्थान होता है उसको क्या कहते हैं हम, उसको जीव द्रव्य कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपसे जीव द्रव्य को इंग्लिश में हम जो है प्रोटोप्लास्ट कहते हैं। इसमें है कोशिका ग्रह, कोशिका का शक्ति ग्रह जो है माइटोकॉन्ड्रिया होती है, सभी को पता है। कोशिका का शक्ति ग्रह क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया। ऊपर मैंने बताया था तो लिखने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, त्वरण का एसआई मात्रक जो है मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, ये ध्यान रखना है। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं। ध्वनि की इकाई जो है वो क्या होती, सॉरी ध्वनि नहीं, घनत्व की इकाई जो होती है वो केजी पर मीटर क्यूब होती है, ध्यान रखना है। केजी यानी कि किलोग्राम पर मीटर क्यूब। सोडियम का प्रतीक जो है एन ए से डिनोट किया जाता है, ये ध्यान रखना है। एक किलोवाट घंटा में जूल संख्या जो कितनी होती है, three point six into ten to the power six joule होती है, ये याद रखना है आपको। आगे जो है क्वेश्चन उसकी बात करते हैं, संवाह संवहन उत्तकों के नाम लिखिए। संवहन उत्तक में जो है जाइलम और फ्लोएम आते हैं, ठीक है। एक जल का परिवहन करता है, एक भोजन का परिवहन करता है। आपसे क्वेश्चन घुमाया जा सकता है कि जल का परिवहन कौन सा उत्तक करता है या फिर पानी का परिवहन कौन सा उत्तक करता है। एक बीजपत्री पादप के दो उदाहरण दीजिए, तो इसमें है आपका गेंदा, जो आप गेंदा फूल देखते हैं वो होता है, खजूर होता है, घास होता है, गेहूं होता है, प्याज होता है, केला है, लहसुन है, ये सारे के सारे एक बीजपत्री पादपों के उदाहरण हैं। गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी की बात कर रहा है, दूरी किसके द्वारा मापी जाती है, तो ओडोमीटर के द्वारा इसको मापते हैं हम। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, रॉकेट का सिद्धांत न्यूटन के कौन से नियम पर आधारित है, ये तीसरे नियम पर आधारित है, इसलिए हम इसको थर्ड नियम बोल सकते हैं या तृतीय नियम बोल सकते हैं। तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल को आप परिभाषित कर दीजिएगा कि पृथ्वी द्वारा लगाया गया बल किसी भी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करता है तो उसी को हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं, जो कि पृथ्वी पर अपने आप पृथ्वी की क्षमता के द्वारा लगाया जाता है। एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं, यानी कि 446 वाट होते हैं, याद रखना है आपको। अच्छा, इकोकार्डियोग्राफी जो जिसको हम ईसीजी बोलते हैं, आपने सुना होगा, कभी हॉस्पिटल में गए होगा, ईसीजी रूम लिखा रहता है, तो किस अंग की की जाती है, तो ये हृदय यानी हमारे दिल की की जाती है ईसीजी, ठीक है। एड्स का पूरा नाम जो है आपको बताना है, एक्वायर्ड जो है आपका बता सकते हैं, ये क्या हो जाएगा, एड्स का पूरा नाम, अच्छा आ, आसानी से बता सकते हो आप।
Acquired immuno deficiency syndrome. Ozone परत के क्षय का मुख्य कारण क्या है? सीएफसी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको बोला जाता है। वार्मी कंपोस्ट क्या है? डेफिनेशन लिख सकते हो। यौगिक किसे कहते हैं, इसकी डेफिनेशन लिखना है। आईयूपैक का नाम आपको बताना है, तो आईयूपैक जो है उसको बोलते हैं हम international union of pure and applied chemistry, ठीक है। ये पूरा का पूरा फुल फॉर्म है आईयूपैक नेम का, जो कि आपको दसवीं में बहुत ज़्यादा पूछा जाएगा। अच्छा, यहाँ पे पूछा गया थॉमसन ने परमाणु मॉडल की तुलना किससे की है, तो उसने प्लम पुडिंग से की थी, यानी कि तरबूज से की गई थी, ठीक है ना। उसके बाद में रक्त किन पदार्थों का परिवहन करता है, तो ऑक्सीजन का करता है रक्त, है ना। उसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, गर्मियों में सूती कपड़े क्यों पहनना चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, उपधातु किसे कहते हैं, उदाहरण बताइए। मिश्रण तथा यौगिक में अंतर लिखिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, यहाँ पे थोड़ा सा प्रश्न पत्र जो है ये थोड़ा सा ब्लर है, तो आपको ध्यान रखना है। और अपना प्रश्न पत्र अपने जिले का भेजना चाहें तो हमारे number eight four six nine zero double two five six eight इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। Eight four six nine zero double two five six eight ये व्हाट्सएप नंबर है। आप अपना question paper भेजना चाहें तो आप इस पे नंबर पे भेज सकते हैं। विस्थापन किसे कहते हैं ये बताना है। संभारी किसे कहते हैं, टीकाकरण द्वारा किन किन रोगों का निवारण किया जा सकता है, रोग फैलाने के साधनों के नाम लिखिए, रोग कैसे फैलता है, किस किन कारणों से, ग्रीन हाउस प्रभाव किसे कहते हैं, जीवमंडल किसे कहते हैं, अच्छे उत्पादन हेतु हमें किस प्रकार के बीज का प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद न्यूरॉन का नामांकित चित्र बनाना है, ऐच्छिक और अनैच्छिक क्रियाओं में जो है अंतर, पेशी क्रियाओं में जो अंतर है हम बता सकते हैं। सहजीवता आपसे पूछा जाता पूछा जाता है, हमेशा ध्यान रखना है। ब्रायोफाइटा की दो विशेषताएं लिखनी है आपको, क्या हो सकती हैं। लोहे से बना जहाज समुद्र में क्यों तैरता है ये आपको बताना है। यहाँ पर जो है आर्किमिडीज का प्रिंसिपल लागू हो रहा है, ठीक है। और स्टोमेटा क्या है तथा इसका कार्य क्या है, स्टोमेटा जानते हो, रंध्र को खोलने बनने का कार्य करता है, ठीक है। संवेग संरक्षण का नियम समझाइए, खरपतवार नियंत्रण के उपाय लिखिए, द्रव्यमान संरक्षण का नियम बताइए। और इसी में अथवा दिया गया है डाल्टन के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया रदरफोर्ड मॉडल परमाणु मॉडल को समझाइए। इसी में ऑप्शन में दिया गया है आपको थॉमसन के परमाणु मॉडल को सचित्र वर्णन कीजिए। जहां पर चित्र मिले आप बना देना, ठीक है ना। पादप कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए, जंतु कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए, अथवा में है ये क्वेश्चन, दोनों में से कोई भी एक चित्र है। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम क्या है, यूनिवर्सल लॉ क्या है, आप जानते हैं, कैपिटल जी से जिसको डिनोट किया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपसे आर्किमिडीज का सिद्धांत लिखिए। और उसके बाद में छब्बीस नंबर है थेलोफाइटा की विशेषताएं लिखिए, अथवा में जो है सिलेंटरा वर्क की विशेषताएं लिखिए। तो यहाँ पर जो है इस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं जो आपके विज्ञान संबंधी प्रश्न हैं और इस तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। आप अपना प्रश्न पत्र भेजना चाहें तो व्हाट्सएप नंबर मैं इसी वीडियो में बता चुका हूँ, उस पर आप भेज सकते हैं। फिर भी मैं दोबारा बता देता हूँ, eight four six nine zero double two.
five six eight, ये है आपका व्हाट्सएप नंबर जिस पे आप प्रश्न पत्र का पीडीएफ हमें भेज सकते हैं। पीडीएफ अपना साफ भेजिएगा, जैसे आपने देखा कि ये पीडीएफ भी ठीक ठाक है जिसका आंसर आप देख चुके हैं। अगर पीडीएफ खराब आता है तो फिर उसका आंसर बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता, तो आपसे अनुरोध है जब भी पीडीएफ भेजें तो साफ भेजें। Thank you very much. सभी जगह पे अलग-अलग जो है ज़िलों में अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग पेपर हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सभी जगह हिंदी तो हिंदी ही होगा, ऐसा नहीं है। कहीं भी विज्ञान हो रहा है, कहीं सामाजिक विज्ञान हो रहा है, कहीं गणित हो रहा है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपका कोई भी पेपर जो है हर ज़िले का अलग-अलग है और वो आपके ज़िले में आ सकता है। इसको आपको ध्यान रखते हुए सभी क्वेश्चन पेपर को पढ़ लेना है ताकि आप जो है विश्वास अपने आप में जगा पाएँ। Thank you very much.